हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Trending Affairs पर। दोस्तों, इस बात से तो आप सब सहमत होंगे कि आज की तारीख में India एक ऐसा देश बन चुका है जिस पर दुनिया के लगभग सभी देश हर क्षेत्र में काफी भरोसा करने लग गए हैं। पिछले काफी समय से India की अर्थव्यवस्था बाकी सभी देशों के मुकाबले बहुत ही तेजी से बढ़ रही है। इसी वजह से कई सारे बड़े-बड़े देश उनके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स अब India में लाना शुरू करके India को भी उनकी सप्लाई चेन का हिस्सा बना रहे हैं। पर इसके बावजूद भी एक ऐसी खबर है जिसका कहना ये है कि अभी भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो China के सामने India को एक ग्लोबल manufacturing hub बनने से रोक रही है। इसकी विस्तार से बात करें तो बुधवार यानी कि 26 अप्रैल को मुंबई में आयोजन के दौरान एक्सपर्ट्स का कहना था कि आज भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो ग्लोबल manufacturing hub बनने के मामले में India के रास्ते में खड़ी है, जिसकी वजह से India इस मामले में China की जगह लेने में फिलहाल सक्षम नहीं है। इस बारे में बात करते हुए एक्सपर्ट्स का कहना था कि वे चीजें हैं प्रोडक्टिविटी, कैपेसिटी और स्किल सेट्स, यानी कि चीजें बनाना, क्षमता और स्किल्स। इसके साथ ही साथ विशेषज्ञों का ये भी कहना था कि भले ही कोविड के बाद से कई सारे देश उनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए India को चुनाव कर रहे हैं, पर इसके बावजूद भी अभी ऐसी कई सारी चीजें हैं जो India को करना बाकी है। इस बारे में आर एच आई मैग्निस्टा के एमडी और सीईओ प्रमोद सागर का कहना था कि आज से 20 साल पहले India और China से लगभग 100 साल पीछे था, पर हमने बहुत लंबी छलांग लगाई और हम China के नजदीक आ गए। भले ही अब वहां तक नहीं पहुंचे, पर अगले दशक India के नाम होगा। लोगों को China का एक दूसरा विकल्प चाहिए और इसी वजह से वो India की तरफ देख रही हैं। हम उनकी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। अब यहाँ एक सोचने वाली बात यह है कि अगर India सक्षम है तो आखिर क्या चीज India के रास्ते में आ रही है। इस बात का जवाब टाटा पावर पिचेस के एमडी और सीईओ प्रवीर सिन्हा ने दिया और कहा कि India के पास बहुत ही अच्छा टैलेंट है, पर यहाँ पर फैक्ट्रीज को चलाने के लिए जो स्किल्स चाहिए होती हैं उनकी कमी है। हमें अभी और ज्यादा फैसिलिटीज, लैब्स और मशीन्स की जरूरत है और लोगों को जब भी कोई मशीन दिखाई जाती है तो उन्हें उस मशीन को खोलकर उसके सारे पार्ट्स के बारे में जानना चाहिए। ऐसे ही लोग समझेंगे कि एक फैक्ट्री को कैसे चलाना है। अब ये तो थे एक्सपर्ट्स के उनके अपने विचार। इस बारे में आपका क्या सोचना है हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।